ओम नमः शिवाय श्री शिव महापुराण पहला खंड पहला ध्याय एक समय महरशी श्री वेद व्याज जी के प्रधान शिष्य श्री सूत जी जिन्होंने अपने गुरु की सेवा द्वारा बड़पन प्राप्त किया था नैमी शारण नामक वन में भगवान सदाशिव की तपस्या कर रहे थे वे सदैव शंकर जी के ध्यान में मगन रहकर उनी के गुड़ों का कीर्टन किया करते थे उनी दिनों संयोग से शौनक रिशी अपने साथ अन्य बहुत से रिशियों को लेकर श्री सूत जी के पास आए और उनसे इस प्रकार बोले हे सूत जी हम लोग संसार रुपी अठा सागर में डूबे हुए हैं हमारा परमसौ भाग्य है कि आज हमें आपके दर्शन प्राप्थ हुए है कुछ समय पश्चात वहयूग आने वाला है जिसमें पुराने धर्म नश्ट हो जाएंगे तथा पापाचार में व्रद्धि होगी सब लोग उस धर्म को छोड़ कर कुमार्ग पर चलने लगेंगे चारो वर्ण उस प्रकार अपने कर्मों से पतित हो जाएंगे कि ब्राम्मन वर्ण खेती करने लगेगा ब्राम्मन चल कपट में अत्यंत चतुर होंगे और अपने धर्म को भुला बैठेंगे शत्रिय भी अपनी जाति धर्म को त्याग कर युद्ध शेत्र से विमुख होकर पलायन वादी बन जाएंगे तथा चोरी करने में अत्यंत चातुरी का प्रदर्शन करेंगे वे शूद्रों के समान कर्म कर बैठेंगे और उसी अवस्था में रहकर प्रसन्नता का अनुभव भी करेंगे गौ की रक्षा करना वो छोड़ देंगे इस प्रकार शत्रिय जाति अत्यंत अन्याई और दुखदाई हो जाएगी इस प्रकार वैश भी अपने श्रेष्ट धर्म को त्याग कर पाप कर्मों द्वारा धन का संचय करने लगेंगे और उत्तम मारगों को ठुकरा देंगे इस प्रकार शूद्र भी अपने धर्म को त्याग करके ब्रामुनों का काम करने की कोशिश करने लगेंगे शूद्रों द्वारा इस तरह विपरीत कर्म किये जाने पर ब्राह्मनों का तेज नश्ठ हो जाएगा ऐसी दशा में संपूर्ण प्राणियों में भी आयू की कमी हो जाएगी संसार में जब भी इस तरह के के अधर्म बढ़ेगा और जाती बंधन नश्ठ प्राया हो जाएगे उस समय भिक्षुकों द्वारा भिक्षा मांगने पर भी उन्हें कोई कुछ नहीं देगा वर्ण संकर मनुष्य अपने को उच्च कुलीन समझ कर और लोगों को हेद रश्टी से देखने लगेगा ऐसी अवस्था में संतान भी अपने माता पिता से प्रीती रखना त्याग देगी मनुष्यों में सैयम जब तब तथाशील भी नश्ठ हो जाएगा हे सूत जी ऐसे घोर काली काल में लोग तपस्वियों को केवल इसलिए सम्मान देंगे कि व्यों उनके पुत्र आदि उत्पन होने की कामना को पूर्ण करने में सहायता प्रदान करेंगे इस युग में केवल बालों को संभाल लेना ही सुन्दर्ता का लक्षन होगा और अपने पेट को भर लेना ही सबसे बढ़िया काम समझा जाएगा भला आप ही बताईए कि ऐसे घोर समय में कल्युग वासी जीव किस तरह मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं वे अपने पापों और सहस्त्र दुशकर्मों को भस्म करके सत्यपत को अपनाने में किस तरह समर्थ हो पाएंगे आप सब प्रकार की चिंताओं को दूर करके प्रसनता प्रदान करने वाले हैं हम लोग इसी चिंता में डूबे हुए थे कि तब तक हमें आपके दर्शनों का सोभाग्य प्राप्त हो गया अब करपा करके कोई ऐसा उपाए बताईए जिससे हमारी यह चिंता अनष्ठ हो जाए और हमें प्रसनता प्राप्त हो संसारी जीवों का हित चाहने वाला आपके समान और कोई नहीं है आपने भगवान वेद व्यास की अत्यंत सेवा की है और अनेक पापियों को पाप रूपी समुद्र से पार उतारा है भगवान क्रश्न द्वेपायन ने अत्यंत क्रपा करके आपको संपूर्ण पुराण पढ़ाए है इसलिए आप हम पर भी अवश्य क्रपा करें शौनक रिशी के मुख से निकले हुए इन शब्दों को सुनकर सूत जी अत्यंत प्रसंद हुए इसके बाद अपने नेत्रों से प्रेमाश्रों की वर्षा करते हुए वो इस तरह बोले हे शौनक जी और अन्य रिशी महानुभावों आप लोग परमग्यानी और संपूल संसार का हित चाहने वाले लोग हैं यद्धिपी संसारी लोगों की वहब बुद्धी नश्ठ हो गई है जिसमें सब के मंगल का ध्यान रहता है परन्तु आप सब लोग उसके अपवात स्वरूप हैं क्योंकि आपने अन्य लोगों के उपकार के लिए ही मुझसे यह प्रश्ण किया है इसलिए मैं आपकी इस प्रीत के वशिभूत होकर भगवान सदाशिव की उस परमिस्तुति का वरड़न करूँगा जिसे सुनकर कालिकाल के दुख नश्ठ हो जाते हैं और अज्ञानी जीवों को भी मुक्ति मिल जाती है यही कारण है कि जो लोग बुद्धिमान होते हैं वे भगवान सदाशिव की तपस्या कर संपून पदार्थों को अनायासी प्राप्त कर लेते हैं शिव लोक में किसी भी तरह का शोक और दुख कभी नहीं व्यापता इसलिए हे रिशियों उच्चित यही है कि इस संसार को दुख रूप समझ कर शिव जी के चरणों में ही प्रीत लगाई जाए हे शोनक शिव जी की इस्तुतिक करने में वेद भी असमर्थ है इसलिए शिव जी का क्षण भर के लिए भी ध्यान करना नहीं भूलना चाहिए सूत जी के मुख से यह वचन सुनकर शोनक रिशी अपने दोनों हाथ जोड़ कर उनके सम्मुख बैठ गए इसके बाद सब रिशों ने परस पर विचार विनमे करके सूत जी से यह कहा हे सूत जी, शिव जी तो निर्गुन कहलाते हैं उन्होंने सगुन रूप किस प्रकार धरन कर लिया उन्होंने संसार को किस तरह उत्पन किया और खुद किस प्रकार स्थित रहे वे किस कर से प्रसन होते हैं और प्रसन होकर क्या वर्दान देते हैं हे सूत जी, यह सब और इसके अत्रिक्त भी बगवान सदाशिव के सम्मद्ध में और जो कुछ भी जानने लायक है, आप उसे हमें बताएं, क्योंकि आप श्री वेद व्यास जी की कपा से भूत, भविश और वर्तमान, इन तीनों कालों की गति को जानने में समर्थ हैं। तभी तो व्यास जी ने कृपा करके अपने श्री मुक से आपको इस ब्रह्मांड का संपून्ड रहस समझा दिया है। यह बात तैह है कि जब तक श्रेष्ट ब्रह्म ज्यान इसे भेंट नहीं होती, तब तक शोक तता मोहो नष्ट नहीं होता। हम तो उसी को बड़ा भाग्यमान मानते हैं, जो शिवजी की कथा कीर्थन से अपना संबंद सदैव बनाए रहता है। जब तक शोक शोक है।